हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel electronics for you पे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ RLC series circuit के बारे में, जिसमें हम AC सप्लाई लगाने वाले हैं। तो बेसिकली अगर हमें RLC series circuit देखना है तो हमें करंट का बिहेवियर थ्रू रेजिस्टेंस, inductor और capacitor पता होनी चाहिए। तो इसके लिए मैंने कुछ वीडियोस ऑलरेडी पोस्ट किए हुए हैं, वो आप लिंक पे जाकर देख सकते हैं, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। दोस्तों फिर भी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से हम सबसे पहले देखते हैं कि resistor पे इफेक्ट क्या होता है। तो resistor पे फ्रीक्वेंसी का कोई भी इफेक्ट नहीं होता है, इसीलिए रेजिस्टेंस में वोल्टेज और करंट ये हमेशा इन फेज रहते हैं। इन फेज का मतलब है दोनों के बीच में कोई भी फेज डिफरेंस यहाँ पर नहीं रहता है। अब अगर हमें इसका waveform निकालना पड़े तो हमारा वोल्टेज और करंट जो है ये बिल्कुल इन फेज है, इसका मतलब ये एक दूसरे पे ओवरलैप रहेंगे। इसका zero point, maximum point as well as minimum point ये एक दूसरे के साथ बिल्कुल मैचिंग रहेंगे कुछ इस तरह से। और अगर इसका हमें phasor diagram निकालना पड़े तो हमारा करंट जो रहेगा, अगर हम उसको रेफरेंस कंसिडर करते हैं तो इसके साथ हमारा वोल्टेज जो है ये बिल्कुल इन फेज है, यानी वहाँ पर फेज डिफरेंस जो है ये ज़ीरो है। तो कुछ इस तरह से हमारा वोल्टेज हमें यहाँ पर मिलेगा। नेक्स्ट है inductor. अब inductor जो है इस पे फ्रीक्वेंसी का इफेक्ट होता है। फ्रीक्वेंसी का इफेक्ट ऐसा होता है कि जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होती है inductive reactance यहाँ पर इंक्रीज होते जाता है और inductor में वोल्टेज जो है वो लीड करता है करंट को बाय 90 डिग्री। तो इसको हम कुछ इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। अगर हमारा करंट एक रेफरेंस है, यहाँ पर इसका equation I M sine omega T है, तो हमारा जो वोल्टेज है यहाँ पर ये लीड कर रहा है करंट को बाय 90 डिग्री। दैट इज इसका जो इक्वेशन होगा ये होगा V M sine omega T plus 90 degree. और इसकी जो phasor diagram है इसमें करंट रेफरेंस है और वोल्टेज जो है ये 90 डिग्री लीड कर रहा है कुछ इस तरह से, क्योंकि लीड को हम इंडिकेट करते हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन से, तो ये एंटी क्लॉकवाइज 90 डिग्री का एंगल है। या फिर अल्टरनेटिवली हम इसी इक्वेशन को, इसी इक्वेशन को या इसी relation को हम बता सकते हैं कि inductor में करंट लैग करता है voltage से बाय 90 डिग्री। तो यहाँ पर अगर हमारा voltage जो है ये अगर रेफरेंस एक्सिस है, यहाँ पर VL यानी voltage अक्रॉस inductor, तो ये अगर हमारे रेफरेंस है तो हमारा करंट लैग करेगा। लैग करना हम क्लॉकवाइज 90 डिग्री डायरेक्शन से इंडिकेट करेंगे कुछ इस तरह से। तो करंट यहाँ पर ये जो फेजर है ये है करंट का जो कि 90 डिग्री से यहाँ पर लैग कर रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं capacitor की, जिसमें कैपेसिटिव reactance जो रहेगा ये डिक्रीज होते जाएगा विथ रिस्पेक्ट टू फ्रीक्वेंसी। जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होगी वैसे वैसे कैपेसिटिव reactance यहाँ पर इंक्रीज होते जाएगा। और capacitor में जो रहेगा करंट लीड करता है voltage को बाय 90 डिग्री, और इसकी जो waveform है कुछ इस तरह से रहेगी। अगर हमारा ये voltage waveform है तो यहाँ पर करंट आप देख सकते हैं ये लीड कर रहा है, या फिर अल्टरनेटिवली हम कहेंगे कि इसका जो इक्वेशन है voltage का अगर V M sine omega T है तो करंट का जो इक्वेशन रहेगा वो रहेगा I M sine omega T plus ninety degree. ये प्लस 90 डिग्री यहाँ पर इंडिकेट करता है कि करंट लीड कर रहा है बाय 90 डिग्री। और इसका जो वेक्टर डायग्राम है इसमें देखिए current voltage as a reference है तो करंट यहाँ पर 90 डिग्री से लीड करेगा। लीड को हम एंटी क्लॉकवाइज 90 डिग्री से इंडिकेट करेंगे कुछ इस तरह से। इसी वर्ड को ये हो गया करंट को अगर हम रेफरेंस कंसिडर, voltage को अगर हम रेफरेंस कंसिडर करते हैं तो हमारी वेक्टर डायग्राम इस तरह से रहेगी। अब देखिए अगर हम voltage की बात करेंगे तो यहाँ पर voltage जो है हम कह सकते हैं कि ये लैग कर रहा है करंट को बाय 90 डिग्री। तो अगर हमारा करंट यहाँ पर रेफरेंस है तो voltage जो है ये 90 डिग्री लैग करेगा कुछ इस तरह से। तो ये हो गया इसका डायग्राम। अब बात करेंगे RLC series circuit के बारे में, जिसमें एक inductor, एक रेजिस्टेंस और एक capacitor यहाँ पर series में रहेगा। तो हमारी circuit diagram कुछ इस तरह से होगी, जिसमें एक रेजिस्टेंस, एक inductor और एक capacitor यहाँ पर series में कनेक्ट है और the voltage across resistance is VR, the voltage across inductor is VL and voltage across capacitor is considered as a VC। और इसमें ये है एक series circuit, तो इसमें से जो करंट पास होगा वो एक बिल्कुल सेम रहेगा, लेट it be I। और हम यहाँ पर सप्लाई लगा रहे हैं V equals to V M sine omega T। तो ओवरऑल टर्मिनल voltage हम कंसिडर कर सकते हैं, ये है V equals to V M sine omega T। अब देखिए जैसे ही हमने स्विच क्लोज कर दिए तो यहाँ पर करंट फ्लो होगा, लेकिन ओवरऑल जो इफेक्ट है ये डिपेंड करेगा इस inductor और इस capacitor पे, क्योंकि फ्रीक्वेंसी का इफेक्ट inductor और capacitor पे अलग तरीके से होता है। तो हमारा जो RLC series circuit है इसमें हम, हम अगर कंसिडर करते हैं तो यहाँ पर करंट सेम रहेगा, तो हमारा जो रेफरेंस रहेगा वो करंट रहेगा कुछ इस तरह से। Let us consider that this is the reference axis, और रेफरेंस को हम हमेशा एक्स एक्सिस पे इंडिकेट करते हैं, तो ये हो गया हमारा रेफरेंस। अब हमें पता है voltage in a voltage across resistance जो रहता है ये करंट को हमेशा फेज में रहता है, तो वी आर जो है ये यहाँ पर बिल्कुल फेज में रहेगा विथ रिस्पेक्ट टू करंट। तो वी आर हम इस तरह से इंडिकेट कर सकते हैं, that is voltage across resistance. अब हमने अभी बताया था कि करंट और वोल्टेज अक्रॉस inductor में जो relation है वो है voltage leads the current by 90 degree. तो inductor में voltage यहाँ पर लीड कर रहा है, लीड को हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन से इंडिकेट करेंगे, ये 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ये है VL। तो voltage अक्रॉस inductor कुछ इस तरह से रहेगा, लेकिन इसके एग्जैक्टली अपोजिट रहता है voltage अक्रॉस अ capacitor जो कि लैग करता है by 90 degree to the current. तो करंट है हमारा ये वाला रेफरेंस एक्सिस, अब इसको 90 डिग्री लैग यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 90 डिग्री कुछ इस तरह से, तो ये हो गया हमारा VC। तो ये हो गई हमारी यहाँ पर phasor diagram. बट अब अगर हम इसका रिजल्टेंट voltage कैलकुलेट करने की बात करेंगे तो डेफिनेटली ये VL और VC जो है एक दूसरे को अपोजिट फेज में है, यानी अपोजिट डायरेक्शन में है। तो डेफिनेटली यहाँ पर क्या होगा, इन दोनों का सब्ट्रैक्शन होगा। तो इसीलिए VL और VC की जो ओवरऑल वैल्यू है उस पे हमारा जो रिजल्टेंट voltage है वो डिपेंड करेगा। तो बाय डिफॉल्ट हम कह सकते हैं VL ज़्यादा रहेगा अगर inductor के अक्रॉस का रेजिस्टेंस ज़्यादा है, inductor का रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो, और अगर capacitor का रेजिस्टेंस ज़्यादा है यानी capacitor का impedance ज़्यादा है तो यहाँ पर VC ज़्यादा रहेगा। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि बाय डिफॉल्ट ये जो वैल्यू है XL और XC पे डिपेंड करते हैं, यानी capacitive capacitive reactance XC और inductive reactance XL पे। तो यहाँ पर थ्री, तीन अलग अलग केसेस हो सकती है, एक XL greater than XC, second हो सकती है XC greater than XL और थर्ड हो सकती है इन दोनों की वैल्यू इक्वल हो सकती है। तो ये तीन केसेस हम वन बाय वन यहाँ पर देखने वाले हैं। तो फर्स्ट केस कंसिडर करते हैं when XL is greater than XC, और इसी को हम कह सकते हैं कि voltage across inductor is more than voltage across capacitor. तो देखिए यहाँ पर ये है voltage अक्रॉस inductor, यहाँ पर ये ज़्यादा है एज कंपेयर टू VC। तो डेफिनेटली अब हमारा जो circuit है ये हो जाएगा एक्सेल टाइप का, यानी inductive टाइप का। तो यहाँ पर inductive इफेक्ट ज़्यादा रहेगा, रेजिस्टेंस ऑलरेडी वहाँ पर हमारे circuit में है, तो हमारा जो circuit है वो वर्क करेगा आर एल series circuit जैसा। अब आर एल series circuit में जैसे होता था बिल्कुल यहाँ पर भी उसी तरह से होगा। तो सबसे पहले हम कंसिडर करेंगे यहाँ पर रेफरेंस करंट आई, जिसका इक्वेशन रहेगा I m sine omega t. तो ये है हमारा रेफरेंस। अब हमें पता है कि यहाँ पर वोल्टेज जो है, वोल्टेज अक्रॉस रेजिस्टेंस, ये कुछ इस तरह से रहेगा जो कि इन फेज रहेगा करंट को। अब हमारा जो circuit है ये inductive टाइप का है, तो हमें सिर्फ यहाँ पर वोल्टेज अक्रॉस inductor ये जो है वी एल, ये एक्चुअली हो जाएगा V L minus V C. तो ओवरऑल जो रिजल्टेंट वोल्टेज है वो कुछ V L minus V C रहेगा, जो कि 90 डिग्री यहाँ पर लीड करेगा। अब देखिए दोस्तों कि हमारे, हमें कैलकुलेट करना है रिजल्टेंट वोल्टेज, तो हम यहाँ पर पैरेलल लाइंस ड्रॉ करेंगे इन दोनों को और फिर इसको अटैच कर देंगे, तो ये हमें मिल जाएगा ओवरऑल वोल्टेज V। तो हमारा ये यहाँ पर हो गया phasor diagram. अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि करंट जो है और वोल्टेज जो है इसमें एक एंगल बन रहा है, इसी एंगल को हम कहते हैं फाई, जो कि angle between voltage and current है। अब ये जो फाई है इसे, इसी के, इसी को हम अगर मैथमेटिकली इक्वेशन में वोल्टेज, वोल्टेज का इक्वेशन है यहाँ पर लिखते हैं, तो वोल्टेज का इक्वेशन हो जाएगा V equals to V M sine omega t plus phi. यहाँ पर ये जो प्लस है ये इंडिकेट करता है लीड को, क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज लीड हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू करंट। अब इसकी अगर हमें waveform निकालनी पड़े तो हमारी जो waveform है इसमें आई जो है ये जीरो से यानी यहाँ से शुरू होगा कुछ इस तरह से। ओके, तो ये है हमारा करंट आई और हमारा जो वोल्टेज है ये यहाँ पर लीड कर रहा है, लीड कर रहा है यानी इसके पहले ही ये शुरू हो जाएगा कुछ इस तरह से। तो ये है हमारे वोल्टेज की waveform. तो this is the waveform of voltage and current. अब मूव करते हैं हमारे phasor diagram की तरफ फिर से। तो हमारी ये जो phasor diagram है इसमें अगर हम ये वाला portion that is V L minus V C ये इधर शिफ्ट कर देते हैं तो हमारा जो phasor diagram है कुछ इस तरह से दिखेगा और यहाँ पर पूरे के पूरे वोल्टेजेस यहाँ पर दिखेंगे और एक ट्रायंगल बनता है, इसीलिए इसको हम कहते हैं वोल्टेज ट्रायंगल। तो ये हो गया हमारा वोल्टेज ट्रायंगल। अगर हम इसको डिवाइड बाय करंट करते हैं तो voltage divided by current generally resistances रहते हैं, लेकिन यहाँ पर ये हो जाएगा, यहाँ पर impedance, यहाँ पर हो जाएगा रेजिस्टेंस और इधर हो जाएगा XL माइनस XC। तो अगर हम करंट से डिवाइड करते हैं तो हमें एक और ट्रायंगल मिलता है जिसमें impedance रेजिस्टेंस कुछ इस तरह से है, जिसे हम impedance ट्रायंगल यहाँ पर कहेंगे। और यहाँ पर एक और बात आपको नोट करनी है कि ये है हमारा फेज एंगल फाई, इसको हम फर्दर एक बार और एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो ये हो गई पहली केस। सेकंड केस अब बात करते हैं जिसमें XL is greater than XC, ठीक है, that is capacitive reactance is more than inductive reactance. और दूसरे वर्ड्स में हम इसे कह सकते हैं कि VC is greater than VL। अगर ऐसा है तो ये यहाँ पर VL छोटा वाला इंडिकेट करते हैं और VC की जो VC का जो मैग्नीट्यूड है ये ग्रेटर रहेगा। अब इसी को अगर हमें कहना रहा तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो circuit है इसमें VC ज़्यादा है, इसका मतलब हमारा capacitive इफेक्ट यहाँ पर ज़्यादा रहेगा। तो circuit जो है हमारा ये RC series circuit जैसा यहाँ पर वर्क करेगा। अगर हमारे करंट का रेफरेंस हम कंसिडर करते हैं I equals to I M sine omega T, तो हम करंट रेफरेंस एक्सिस पे ड्रॉ करेंगे और यहाँ पर जो voltage रहेगा वो यहाँ पर देखिए ये लैग करेगा 90 डिग्री से capacitive voltage कुछ इस तरह से। तो V L minus V C की वैल्यू यहाँ पर इस तरह से होगी। अब पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हैं और बाद में इसको कनेक्ट करते हैं तो हमें ओवरऑल voltage V यहाँ पर मिलता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि voltage और करंट में जो फेज एंगल है यहाँ पर ये है फाई, जो कि यहाँ पर हम कह सकते हैं कि voltage यहाँ पर लैग कर रहा है, voltage लैग कर रहा है, इसीलिए voltage का इक्वेशन होगा V equals to V M sine omega T minus phi, minus sign indicate करती है यहाँ पर लैग। और इसीलिए अगर हमें waveform ड्रॉ करनी रहे तो करंट का इक्वेशन ये इस तरह से रहेगा, ये है हमारे करंट waveform, और जो voltage है यहाँ पर लैग कर रहा है यानी ये लेट शुरू होगा, late maximum value, late minimum value और जीरो वैल्यू यहाँ पर अचीव करेगा कुछ इस तरह से। तो ये है हमारे voltage की waveform. तो दिस इज our voltage. अब आ, अगर इसी को हम इधर शिफ्ट कर देते हैं तो यानी यहाँ पर शिफ्ट कर देते हैं तो हमें एक ट्रायंगल मिलेगा जिसमें पूरे के पूरे वोल्टेजेस रहेंगे, जो रहेगा voltage ट्रायंगल। और अगर हम इसको डिवाइड करते हैं करंट से तो हमें यहाँ पर impedance ट्रायंगल मिलता है। तो ये हो गई हमारी सेकंड केस। अब मूव करते हैं थर्ड केस में, जहाँ पर हमारा XC और XL दोनों की वैल्यू सेम रहेगी। इसका मतलब है voltage अक्रॉस inductor और voltage अक्रॉस capacitor सेम है। आप यहाँ पर देख सकते हैं VL और VC की वैल्यू सेम है तो और ये एक दूसरे की अपोजिट साइन रहती है।
तो ये क्या कर देंगे, एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, इसीलिए V L minus V C overall equal to zero हो जाएगा। और हमारा जो इफेक्ट है ये सिर्फ रेजिस्टिव रहेगा बिकॉज वी एल और वी सी एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। और प्योर रेजिस्टिव सर्किट में हमें पता है कि I equals to I M sine omega T अगर रेफरेंस है करंट का तो वोल्टेज बिल्कुल उसको इन फेज रहता है कुछ इसी तरह से। तो ये हो गई हमारी यहाँ पर phasor diagram जिसमें वोल्टेज का इक्वेशन रहेगा V equals to V M sine omega T. यहाँ पर ना लीड होगी और ना ही लैग, इसका मतलब है दोनों बिल्कुल फेज में रहेंगे। और हमारा जो waveform है कुछ इस तरह से हमें दिखाई देगा जिसमें वोल्टेज और करंट बिल्कुल इन फेज है। तो ये हो गई थर्ड कंडीशन। एक बार एक्सप्लेनेशन देखते हैं जो कि impedance और impedance ट्रायंगल, ट्रायंगल के बारे में है। हमने ऑलरेडी इसका ट्रायंगल ड्रॉ किया था, तो ये है हमारे आर एल series circuit का और ये है हमारे आर सी series circuit का, जिसमें मैंने इंडिकेट भी कर दिया था कि ये है हमारा फेज एंगल फाई। तो यहाँ पर अगर हमें फाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी रही या फिर हमें Z कैलकुलेट करना रहा यानी impedance कैलकुलेट करना रहा तो हम यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम इस्तेमाल कर सकते हैं और हमें Z की जो वैल्यू है वो मिलेगी under root R square plus X L minus X C square. तो ये हो गया हमारा Z का फॉर्मूला। और फाई जो है ये tan फाई अगर कैलकुलेट करते हैं तो tan, tan फाई का फॉर्मूला होगा X L minus X C upon R और कॉस फाई का यानी पावर फैक्टर का फॉर्मूला होगा आर अपॉन जेड। तो, अ, इसी तरीके से हम फाई कैलकुलेट कर सकते हैं कि जो कि angle between voltage and current होता है। तो इस तरह से हमने R L C series circuit यहाँ पर डिटेल में देखा। Thank you.